Hello my dear students, welcome to definite success Pathshala. नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका India's most trusted online platform पे जिसका नाम है डीएसपी यानी definitesuccesspathshala। एंड मैं हूं आपका मैथ्स मेंटर राहुल एंड हम कर रहे हैं क्लास टेंथ के मैथ्स के फोर्थ चैप्टर को आज स्टार्ट। अब ऑब्वियस ही बात है, फोर्थ चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं तो मतलब पहले के तीन चैप्टर्स ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं। अगर आपने उनमें से कोई भी चैप्टर का कोई भी सेशन मिस किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, प्लेलिस्ट का भी और Previous Video का भी, जाके देख लीजिएगा और अच्छे से अपने टॉपिक्स, टॉपिक्स को कवर कर लीजिएगा। अब बात करते हैं भैया आज के सेशन में क्या विशेष होने वाला है। तो भैया क्लास टेंथ का अपना जो फोर्थ चैप्टर है उसका नाम है quadratic equations, which comes from the second chapter. तो चैप्टर टू में अगर आपको याद हो तो हम पॉलिनोमियल्स पढ़ चुके हैं। पॉलिनोमियल्स के अंदर हमने पढ़ा है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स को और वहीं से इंस्पिरेशन लेते हुए आते हैं quadratic equations. तो पहले इसका थोड़ा इंट्रोडक्शन देखेंगे, इस टॉपिक को थोड़ा समझेंगे ये कैसे होता है, क्या होता है। उसके बाद based on these important parts और इंपॉर्टेंट आप कह सकते हो features of the quadratic equations, एक एक्सरसाइज है फोर्टी फोर पॉइंट वन, उसको अपन यहाँ पे खत्म करने की कोशिश करेंगे। गुड टू गो, चलिए शुरू करें। तो भैया देखो मामला क्या है। मामला ऐसा है कि हमने सेकेंड चैप्टर में, जैसा कि मैंने पीछे लिखा भी, सेकेंड चैप्टर में हमने पढ़ा है बहुत सारे टाइप के पॉलिनोमियल्स होते हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ पॉलिनोमियल्स। उनमें से एक कैटेगरी होती है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। अब ये क्या होते हैं, इनकी विशेषता क्या होती है, तो ऐसे पॉलिनोमियल जिनमें यूजुअली अगर हम वन वेरिएबल की ही बात करें, वैसा वाला केस ही लेके चले, तो ऐसे पॉलिनोमियल जिनमें वेरिएबल की हाईएस्ट पावर होती है टू, और या हम ऐसे कहें अगर मैथमेटिकल लैंग्वेज में कहें तो जिसकी डिग्री होती है टू, उसे आप कहते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। डिग्री कितनी होती है? डिग्री होती है टू, उसे आप क्या कहते हैं? उसे आप कहते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। ये क्लियर हुआ, ये आपको समझ में आया, ठीक है। और जब आप इस पॉलिनोमियल को इक्वेट कर देते हैं किससे, जीरो से, तब वो किसका रूप ले लेती है, तब वो इक्वेशन का रूप ले लेता है। क्योंकि अगर आप नॉर्मली देखें, हम किसी भी पॉलिनोमियल को जब लिखते हैं तो हम लिखते हैं p of x is such that it is a x square plus b x plus c. ये पॉलिनोमियल है जहां पे आप किसी पर्टिकुलर एक इवेंट को, एक मैथमेटिकल सिचुएशन को एक्सप्रेस कर रहे हैं। पर लेकिन अगर मैं इसको जीरो के बराबर रख दूं तो मैंने क्या डिफरेंस लाया, तो मैंने वहां पे एक तो इक्वल टू साइन रख दिया, जिसकी वजह से फ्रॉम पॉलिनोमियल्स इसका हो गया थोड़ा सा आप कह सकते हो अपग्रेडेशन टू अ इक्वेशन, कि ये किसी पर्टिकुलर चीज के बराबर है। पॉलिनोमियल में आपकी वैल्यू फिक्स नहीं होती है, अलग अलग आप x की वैल्यू रखते हैं तब आपको p of x की वैल्यू मिलती है, ठीक है। तो it is a changing concept, it is a flowing concept. आप x के अलग अलग वैल्यू रखेंगे तो आपको p of x की अलग अलग वैल्यू मिलेगी। पर यहां पे जब आप इक्वेशन बना देते हैं उसको, तो वो एक पर्टिकुलर सिनेरियो को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है, और किसी पर्टिकुलर प्रॉब्लम का हमें सॉल्यूशन निकालने में हेल्प करती है, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हो, it is a x square plus b x plus c के फॉर्म में। एग्जाम्पल अगर मैं आपको दूं तो देखो, मान लो मैंने रखा x square plus x plus one, now this is a polynomial. इसमें आप x की अलग अलग वैल्यू रखोगे तो आपको p of x की अलग अलग वैल्यू मिलेगी। सिंपल फंडा, राइट। लेकिन अगर मैं इसको रख दूं x square plus x plus one equals to zero, अब मैंने इसको एक पर्टिकुलर सिचुएशन के लिए डिफाइन कर दिया, ठीक है। अब इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो मुझे x की कुछ स्पेसिफिक वैल्यूज मिलेंगी जो कि तभी ट्रू होंगी, मतलब वो क्या करेंगी, वो इस इक्वेशन को, इस सिचुएशन को ट्रू प्रूफ करवाने में हमारी हेल्प करेंगी, वो x की वैल्यू, ठीक है। बाकी किसी x की वैल्यू पे ये इक्वेशन या ये पर्टिकुलर सिचुएशन मैथमेटिकल आप कह सकते हो कि ये जो मैथ्स की कविता है ये और कहीं पे कोई भी मीनिंग कैरी नहीं करेगी और किसी x की वैल्यू के लिए। Is this clear? Polynomial और इक्वेशन का सफर आपको समझ में आया। एक स्पेसिफिक सिचुएशन हमारे पॉलिनोमियल की एक्सप्रेस जब हमें करनी होती है तो हम इक्वेशन में उसको कन्वर्ट करते हैं और फिर यूज करते हैं, ठीक है। चलो अब यहाँ पे थोड़ा और अपन आगे चर्चा करते हैं। तो जो quadratic equations होती हैं, ठीक है, उन पे जरा आप थोड़ी और गहन चिंता वो अपन चर्चा करें, क्योंकि यही अपना टॉपिक है आज का, है ना। तो जो ये quadratic equations होती हैं ये कैसे आती हैं, कहाँ से आती हैं, ठीक है। ये तब आती हैं जब हम डील करते हैं एक ऐसी सिचुएशन से जो कि रियल लाइफ से काफी मिलती जुलती होती है, ठीक है, जैसा कि अपना लीनियर इक्वेशन में भी होता है। जैसे यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि आपको दिया है कि एक चैरिटी ट्रस्ट ने क्या किया, एक चैरिटी ट्रस्ट ने डिसाइड किया कि वो एक प्रेयर हॉल बिल्ड करेंगे, ठीक है। अब अगर कोई चीज़ बनानी है तो भैया ज़मीन चाहिए होगी, तो यहाँ पे उनके पास एक ज़मीन है जिसका कारपेट एरिया कितना है, जिसका कारपेट एरिया है 300 square metres with length of 1 metre. अब यहाँ पे आप देखोगे अगर तो भैया कारपेट एरिया जो होगा वो कुछ डायमेंशन के साथ होगा। तो यहाँ पे आप डायमेंशन कैसे बताइए कि जो लेंथ है वो आपकी ब्रेथ से कितनी ज्यादा है, एक मीटर ज्यादा है उसके ट्वाइस से।
तो इस काइंड ऑफ सिनेरियो में जब आपके पास एक ही इंफॉर्मेशन है और दूसरी इंफॉर्मेशन भी पहली वाली इंफॉर्मेशन पे डिपेंडेंट है, तब वहां पे आप quadratic equation का ज्यादा उपयोग करते हैं। जैसे यहां पे अगर आप देखेंगे, अगर हम यहां पे कह देते कि भैया लेंथ और ब्रेथ अलग-अलग किसी तरीके से बताई गई हैं, तो हम यहां पे दो वेरिएबल का इस्तेमाल करते। पर यहां पे हुआ क्या है, यहां पे एक इंफॉर्मेशन है that is 300 square metres, और दूसरी इक्वेशन में आपने एक तरीके से डिपेंडेंसी दिखा दी है कि भैया जो लेंथ है अगर आपको वो पता करनी है तो पहले ब्रेथ पता करो, मैं दोनों के बीच में रिश्ता बता देता हूं, इतना कर देता हूं, ठीक है। तो यहां पे आप डिपेंडेंसी कर देते हैं किसी एक ही क्वांटिटी पे कि लेंथ खुद से इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट नहीं कर रही है, बल्कि उसके बारे में जो हमें जानकारी है वो किसी दूसरे डायमेंशन के रेफरेंस में मिली है, ठीक है। अब मैं आपको, आपको पूछा भैया लेंथ और ब्रेथ क्या होनी चाहिए, आप क्योंकि हमारे पास जो अननोन वेरिएबल है लेंथ और ब्रेथ, उन दोनों के बारे में सेपरेट इंफॉर्मेशन नहीं है, तो उनमें से किसी एक को ही यहाँ पे एक्स मानना पड़ेगा, that is a unknown quantity. तो उन्होंने ब्रेथ को मान लिया अननोन क्वांटिटी एक्स और लेंथ को ब्रेथ के हिसाब से लिख लिया। तो लेंथ क्या होगी भैया इंफॉर्मेशन के हिसाब से, in relation to breadth would be two x plus one. ये कैसे हुआ एक बार फिर से देखो, हमें ना लेंथ पता थी ना ब्रेथ पता थी, ना ही दोनों के बारे में कुछ बहुत ज्यादा जानकारी थी। उल्टा लेंथ के बारे में भी हमें ब्रेथ के माध्यम से ही बताया गया था, तो इसलिए हमने क्या किया, ब्रेथ को ले लिया एक्स और लेंथ की वैल्यू जो हमने पता लगाई वो फिलहाल हमें ब्रेथ की सहायता से मिली है, that is two x plus one. We can depict this information. यहाँ पे देखो, आप देखो डायग्राम में दिख रहा है कि ये जो आपकी लेंथ है वो है टू एक्स प्लस वन, ठीक है, और ये कब आई, जब आपने पहले ब्रेथ को मान लिया एक्स। तो लेंथ आई two x plus one, but किसकी सहायता से आई, ब्रेथ की सहायता से आई, which was x, और इसका टोटल कारपेट एरिया है 300 मीटर स्क्वायर। अब ये तो हमें जो गिवन जानकारी थी हमने उसको लिखा। अब इसके बाद हम यहाँ पे दिमाग क्या लगाएंगे, हम यहाँ पे दिमाग लगाएंगे कैसे अब इनके बीच में कुछ रिलेशनशिप स्टैब्लिश करके इसको सॉल्व किया जाए। तो भैया अगर आप देखोगे उन्होंने कहा कारपेट एरिया, तो यहाँ पे हम एरिया का फॉर्मूला यूज करेंगे भैया, जहां पे होगा आपका रेक्टेंगल का area that is L into B. तो आपने दोनों का मल्टीप्लीकेशन करना है, एक्स जब अंदर मल्टीप्लाई होगा तो कुछ इस प्रकार हो जाएगा। और सवाल में दिया है कि आपका जो एरिया है वो 300 है, 300 है, तो ये एरिया के फॉर्मूला से आया, ये 300 क्वेश्चन से आया, दोनों सेम ही स्क्वायर या सेम ही उसके शेप के बारे में बात कर रहे थे, दोनों आपस में बराबर हो गए। अब आप उसको सॉल्व करने जाएंगे तो आपको कुछ ऐसी इक्वेशन मिलेगी। Now this is an quadratic equation.
This is not a quadratic polynomial. Reason क्या है सर? रीजन बहुत सिंपल है कि अब ये किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में ही कोई पर्टिकुलर एक्स की वैल्यू के लिए ही सही साबित होगी, बाकी सबके लिए एक तरीके से गलत ही होगी। ठीक है, so the breadth of the hall should satisfy the equation that is two x square plus x minus three hundred which is a quadratic equation, जो कि मैंने आपसे बोला अभी। ठीक है, क्लियर है इतना? अब यहां देखो, मैनी पीपल बिलीव दैट, जो ये अब बहुत लोग ऐसा मानते हैं कि जो बेबीलोनियंस थे अपने इतिहास में पुराने जमाने में, उन्होंने सबसे पहले quadratic equation को बना के सॉल्व करने की कोशिश की थी। तो उन्होंने सॉल्व की थी, they were the among the first ones. For instance, they knew how to find two positive numbers with a given positive sum and a given positive product. ठीक है, तो ये आपने कहां पे देखा है भैया, positive sum and positive product. तो ये अगर आपको याद हो, आपने मिडिल टर्म स्प्लिटिंग में ऐसा ही कुछ देखा है। ठीक है, and this problem is equivalent to solving a quadratic equation of form x square minus pqx plus q equal to zero. ये जो बात है कि sum of numbers and product of numbers, ये अगर आपको याद हो तो हमने अक्सर बहुत बार इसको मिडिल टर्म स्प्लिटिंग में यूज किया है कि भैया दो जो मिडिल वाला है उसका सम और उसके बाद फिर जो एक्सट्रीम वाले हैं उनका प्रोडक्ट। तो वो बात उन्होंने भी कहीं ना कहीं कही थी, जिससे लोगों को लगता है कि शायद इन्होंने इस पूरे प्रथा का, इस पूरे कॉन्सेप्ट का कह सकते हो आप कि इनिशिएशन किया था। अब आगे अगर आप और देखोगे हिस्ट्री में, तो वैसे आपको ये याद नहीं रखना, पर फिर भी अपन की जस्ट फॉर नॉलेज पर्पज यहाँ पे लिखा है हमने कि भैया एक और थे यूक्लिड साहब, बहुत ही फेमस मैथमेटिशियन है हमारे। ठीक है, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने एक जियोमेट्रिकल अप्रोच क्या किया था, डेवलप किया था, किसके प्रति, finding out the length, length find करने के लिए ज्योमेट्रिकल अप्रोच का यहाँ पे उन्होंने सहायता लिया था, जिसको प्रेजेंट डे में आप क्या कहते हो, जिसको आप प्रेजेंट डे में सॉल्यूशन ऑफ quadratic equations कहते हैं हम। ठीक है, प्रेजेंट डे में क्या कहते हैं हम उसको, solution of quadratic equations. Solving of quadratic equations in general form is often credited to ancient Indian mathematicians. तो बहुत यहाँ पे गर्व की बात है कि हमारे कुछ इंडियन मैथमेटिशियंस को भी इसमें क्रेडिट दिया जाता है कि उन्होंने भी कहीं ना कहीं कभी ना कभी quadratic equations को बनाने और उसको सॉल्व करने के लिए and as a mathematical concept develop करने के लिए कुछ योगदान दिया। अब उसमें सबसे इंपॉर्टेंट कौन आ जाते हैं, ये देखो यहाँ पे नाम लिखा है, ब्रह्मगुप्त नाम है इनका, हमारे ग्रेट मैथमेटिशियन है। उन्होंने एक एक्सप्लिसिट फॉर्मूला दिया है।
ठीक है। To solve a quadratic equation, उन्होंने एक फॉर्मूला दिया है किसी भी quadratic equation को सॉल्व करने के लिए जिसका जनरल फॉर्म यहाँ पे लिखा है। इन जनरल हम लिखने की जब कोशिश करते हैं और प्रोबेबली ये फॉर्मूला हम आगे जाके जब क्वेश्चन पूरे चैप्टर को कवर करेंगे तो वहां पे हम देखेंगे, ठीक है। अभी शायद आपको उसके बारे में ज़्यादा जानकारी ना मिले। फिर लेटर क्या हुआ, बाद में क्या हुआ, ये श्री क्या नाम है इनका, सिद्धाचार्य, ये भी हमारे एक बहुत महान मैथमेटिशियन थे इंडिया के। इन्होंने क्या किया, उन्होंने एक फॉर्मूला डिराइव किया उन्हीं की सहायता से, उन्हीं के मतलब उन्हीं के उससे लेते हुए, इंस्पिरेशन लेते हुए, जिसको हमने यूज किया है एज क्वाड्रेटिक फार्मूला, ठीक है। और इसको कोट किसने किया, कोट किया है भास्करा टू ने। अब आपको ये सब याद करने की जरूरत नहीं, पर फिर भी अपन बता रहे हैं भैया, just to have a information for solving a quadratic equation by the method of completing the square, ठीक है। सो दो मेथड हमने यहाँ पे देखे, एक देखा हमने टर्म क्वाड्रेटिक फार्मूला, दूसरा देखा completing the square. And Arab mathematician, यहाँ पे एक अरब मैथमेटिशियन है, उनकी भी बात होती है, जिनका नाम है अल खवारिज्मी, ठीक है। उन्होंने भी पढ़ी है किस, उन्होंने बहुत सारी पढ़ाई करी किसके बारे में, quadratic equation के बारे में, ठीक है। फिर उसके बाद अब्राहम बार हेया हा नसी, ये भी एक बहुत अच्छी बुक है। इन, इन्होंने अपनी एक बुक में लिखा था कि भैया जो कि यूरोप में पब्लिश हुई थी quadratic equations के बारे में, कैसे अलग अलग quadratic equations के सॉल्यूशंस होंगे वो उन्होंने बताए थे, वो भी तब जब बहुत पहले, लाइक सीई कितना 1145 में। तो ये सारे लोगों ने quadratic equations को सॉल्व करने में, उनको कैसे यूज करना है, उनको उनका कैसे डेवलपमेंट करना है, कैसे उनको बनाना है, इस सब पे बहुत सारा काम किया था, ठीक है। चलिए अब अपन को खैर यहाँ पे याद करने की जरूरत तो नहीं, पर पता होना चाहिए। इस चैप्टर में हम क्या करेंगे, इन सब के बारे में नहीं, पर इनके द्वारा दिए गए योगदान के थ्रू quadratic equations को पढ़ेंगे, स्टडी करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद कैसे उनके रूट्स निकालते हैं, अच्छा रूट्स क्या होते हैं वो भी हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे जब भी हम रूट्स के बारे में पढ़ेंगे तब, ठीक है। और ऑल्सो जैसा कि हर बार होता है मैथमेटिक्स में, कुछ एप्लीकेशन होंगे, कुछ ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जहां पे हम quadratic equations का इस्तेमाल करके डेली लाइफ सिचुएशंस को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ये क्लियर हुआ, ये इस चैप्टर का पूरा मोटा माटी एजेंडा है। चलिए अब ये अपन ने थोड़ी सी बात कर ली, अब अपन थोड़ा आ जाते हैं प्रैक्टिकल पार्ट पे। अ quadratic equation, एक quadratic equation वेरिएबल x में यहाँ पे बात हो रही है, मतलब ओनली वन वेरिएबल में बात हो रही है कुल मिला के, is an equation of form, जिसका फॉर्म कुछ इस प्रकार होगा जिसमें ए बी सी होंगे रियल नंबर्स और जो आपका ए है it would not be equal to zero, वो जीरो के बराबर नहीं होगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल देखो यहाँ पे दिया example, two x square plus x minus three hundred equal to zero is an example of a quadratic equation, ठीक है। किसका एग्जाम्पल है भैया, quadratic equation का एग्जाम्पल है। चलिए बहुत बढ़िया।
ठीक है। अब इसके बाद अगर आप देखेंगे यहाँ पे similarly two x square plus three x plus one, ये भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का एग्जाम्पल है, ठीक है। उसके अलावा four x minus three x square plus zero equal to equal to zero, ये भी एग्जाम्पल है। अब आप कल को ये ना कहिएगा इन सबके साथ कि अरे सर आपने तो यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर को बाद में लिख दिया, उससे कोई आपत्ति नहीं, आप बाद में लिखें पहले लिखें बात बराबर है। बस ये क्या ध्यान रखना है कि एक ही वेरिएबल में होना चाहिए और जो आपकी हाईएस्ट पावर है वो कितनी होनी चाहिए, हाईएस्ट पावर होनी चाहिए टू। हाईएस्ट पावर कितनी होनी चाहिए भैया, तो हाईएस्ट पावर होनी चाहिए टू। इस बात का अगर आप ध्यान रखेंगे तो फिर आपका सवाल बिल्कुल सही होगा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आप फिर आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। ये सारे जो एग्जाम्पल्स हमने यहाँ पे देखे ये सभी किसके एग्जाम्पल्स हैं, क्वाड्रेटिक एग्जाम के एग्जाम्पल हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन के। और इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे कि जरूरी नहीं है कि हर बार एक्स स्क्वायर ही पहले आएगा, कभी एक्स स्क्वायर बाद में भी आ सकता है, नेगेटिव साइन के साथ भी आ सकता है और negative sign and a coefficient के साथ भी आ सकता है। ऐसा कोई रूल नहीं है कि हर बार इसी फॉर्म में वो चलेगा, ठीक है, ध्यान रखना इस बात का, कंफ्यूज नहीं होना। चलिए यहां देखिए, in fact any equation of form px equal to zero where p of x is a polynomial of degree two, ठीक है, अगर कोई ऐसी इक्वेशन होती है जहां पे आपको ये दिखता है कि p of x is equal to zero, जहां पे p of x क्या है, p of x है एक पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री टू, ठीक है, is a quadratic equation, but when we write the terms of p of x in decreasing order of the degrees then we get the standard form of the equation. देखो भैया, गणित में एक बात हमेशा ध्यान क्या दी जाती है कि आपको हर एक चीज को किसी पर्टिकुलर पैटर्न में ही लिखना है ताकि चीजें सबको समझ में आए और कुछ भी मिस ना हो। तो यहाँ पे हमारा पैटर्न क्या होता है, जब भी हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन को लिखते हैं तो इन जनरल उसमें क्या करते हो आप, हाईएस्ट और जो आपकी इक्वेशन हाईएस्ट जो पावर होती है वो सबसे पहले आती है, यानी घटते क्रम में पावर के आप चीजों को मेंशन करते हो, डिक्रीजिंग ऑर्डर में मेंशन करते हो। और जब आप ऐसा करते हो तो कहीं ना कहीं आप एक standard form of quadratic equation यहाँ पे बना रहे हो। और ये जरूरी क्यों है, ताकि कोई भी कंफ्यूज ना हो, गलत वैल्यू ना ले ले और हमारा आंसर कहीं पे जाने अनजाने गलत ना हो जाए, ठीक है। आपको पैटर्न समझ में आ गया क्या करना होता है। जब भी हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिखते हैं तो it is in general advised कि आप from highest power to lowest power की तरफ लिखें ताकि कोई भी वैल्यू मिस ना हो, किसी भी तरीके का कंफ्यूजन ना हो और आपसे गलती से भी कोई सिली मिस्टेक ना हो जाए, ठीक है। ध्यान रखना इस बात का, हमेशा कोशिश करना कि आप हर इक्वेशन को स्टैंडर्ड फॉर्म में ही लिखो। चलिए अब देखो यहाँ पे quadratic equations arise in several situations in the world around us. ये ऐसा नहीं कि कोई ऐसा टॉपिक है जो कि आप रियल लाइफ में नहीं देखते हैं, बहुत जगह पे बहुत सी सिचुएशन में आपको ऐसे क्वेश्चन, ऐसी सिचुएशन देखने को मिलेगी जहां पे quadratic equation का इस्तेमाल करके ही चीजों का समाधान, समस्याओं का समाधान निकाला जाता है। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे देखो, आपको एक सिचुएशन दी है जिसको आपको क्या करना है, इस पर्टिकुलर सिचुएशन को मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करना है। अभी हमें नहीं पता कि इसका जो रिजल्ट आएगा वो किस टाइप का आएगा, लेकिन फिलहाल के लिए हमें मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करना है, तो अभी तो हम वही करेंगे। यहाँ पे जॉन एंड जीवंती दो लोग हैं, दो भाई बहन हैं या जो भी कह लो दोस्त हैं, दोनों के पास कितने हैं, 45 मार्बल्स हैं, ठीक है। Both of them lost 5 marbles each, ठीक है भैया। And the product of the number of marbles they have now is 124. We would like to find how many marbles they had to start with, ठीक है, उनके पास कितने मार्बल्स थे। तो आपने सबसे पहले क्या लिखना है यहाँ पे कि let number of marbles, number of marbles with John, with John be X. अब इसमें और हम जो नॉर्मली सॉल्व करते हैं उसमें फर्क क्या है। नॉर्मली हम क्या लिखते हैं यहाँ पे कि let the number of marbles with John and आपका जो दूसरा व्यक्ति है, कौन है वो दूसरा व्यक्ति, दूसरा व्यक्ति है सर यहाँ पे जयवंती, दोनों के पास है एक्स और वाई मार्बल्स। लेकिन यहाँ पे हमने वैसा नहीं किया क्योंकि हमारे पास जो जानकारी है वो एक दूसरे से जुड़ी हुई है। कैसे भाई, जॉन के पास एक्स मार्बल्स हैं तो जयवंती के पास कितने हो जाएंगे, ये जानकारी हमें यहाँ पे दोनों के साथ कंपेयर करके ही दी गई है। तो अगर मैं सवाल की बात समझूं, ठीक है, according to question marbles with, marbles with कौन है भैया नाम दीदी का, दीदी का नाम है भैया जीवंती या जयवंती जो भी आप कहें, जीवंती की थी, जीवंती जो है उनके पास कितने मार्बल्स होंगे, number of marble Jaiwanti would be कितना। तो जयवंती के बारे में डायरेक्टली तो कुछ दिया नहीं है। अगर आप देखें सवाल के हिसाब से दोनों के पास मिला के 45 मार्बल हैं, तो उसमें से अगर एक्स हैं जॉन के, ठीक है, टोटल थे यहाँ पे आप देखो कि भैया जॉन, यहाँ पे समझना जॉन प्लस जीवंती के मिला के थे कितने, तो जॉन प्लस जीवंती के मिला के हैं 45 है ना, टुगेदर मतलब मिला के 45। इसमें से जॉन के हमने एक्स बोल दिए, तो एक्स प्लस यहाँ पे जीवंती के मार्बल जो भी संख्या है उनकी, वैसे मैं वाई बोल सकता हूँ पर मैं कंफ्यूज क्यों करूँ जब मैं एक्स के टर्म्स में ही पूरा काम कर सकता हूँ। क्या कहता है हमारा गणित, सर गणित ये कहता है कि एक्स यहाँ पे अकेला है उसको उस तरफ भेज लीजिए अगर आपको जीवंती के बाद नंबर ऑफ मार्बल्स चाहिए तो। तो मैंने जैसे x को वहां भेजा तो वो कितना हो जाएगा, तो सर वो हो जाएगा 45 माइनस एक्स। तो यहाँ पे आप लिखोगे according to question marbles with Jaiwanti would be 45 would be कितना, would be 45 minus x. ठीक है, ये क्लियर हुआ। इसीलिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग हो जाता है क्योंकि हमें दूसरे वेरिएबल को लाने की जरूरत नहीं पड़ी, और अगर जरूरत कम पड़ेगी तो हमारा काम आसानी से हो जाएगा। अब आगे की सिचुएशन पढ़ो, both of them lost five marbles each, दोनों ने पांच पांच मार्बल खो दिए। तो यहां पे आप कहोगे therefore now marbles remaining with marbles remaining with with whom. Sir सबसे पहले यहाँ पे जॉन की बात कर लेते, देखो जॉन ने अपने पांच मार्बल खो दिए, तो अब कितने बचेंगे उसके पास? सर पांच खो दिए, पहले x थे अब पांच उसने खो दिए तो x माइनस फाइव। ठीक है, ऐसे ही आपकी जो मित्र है दूसरी जॉन की या बहन है जिनका नाम है जीवंती, उनके पास कितने मार्बल बचेंगे? सर पहले थे 45 माइनस एक्स, उसमें से पांच और कम कर दो तो 45 माइनस फाइव हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा कितना? आपके पास बचेगा भैया 45 माइनस फाइव यानी 40 माइनस एक्स। ये क्लियर हुआ सिचुएशन। क्या हुआ, दोनों ने अपने पांच पांच मार्बल खो दिए, तो दोनों के हमने मार्बल माइनस फाइव कर दिए, एक बार हो गया x माइनस फाइव, दूसरे के पास से 45 माइनस एक्स, उसमें से भी पांच माइनस कर दिए तो हो गया 40 माइनस एक्स। अब ये जो दो हमारे पास सिचुएशन के हिसाब से नंबर ऑफ मार्बल्स आए हैं, इनका प्रोडक्ट है कितना, 124। The product of the marbles, number of marbles they now have, अब कितने हो गए भैया, पांच पांच कम हो गए तो अब इतने मार्बल्स हो गए। तो यहां पे आप कहोगे भैया इनके हिसाब से अगर मैं देखूं तो इन नंबर्स का प्रोडक्ट यानी x माइनस फाइव जो कि है number of marble with John, इसका product with 40 minus x that is number of marbles with Jeevanti would be equal to 124। ये सिचुएशन समझ में आई आपको? आप चाहें तो इसको x और y लेके भी सॉल्व कर सकते हैं, पर वहां पे कॉम्प्लेक्स हो जाएगा मामला। ट्राई करो कि आप वन वेरिएबल से ही पूरा मामला निपटा सको। एक बार दोबारा देखो, जॉन के पास थे x मार्बल्स, ऐसा हमने मान लिया क्योंकि हमें जॉन के पास कितने मार्बल्स है ये नहीं पता। सवाल के हिसाब से दोनों के पास मिला के 45 थे, उसमें से अगर x जॉन के हैं तो बचे हुए कितने होंगे, बचे हुए होंगे जीवंती को। बचे हुए कैसे निकालोगे, तो टोटल में से उस वैल्यू को माइनस कर दिया। अब इन्होंने किसी प्रकार अपने पांच पांच मार्बल खो दिए, तो दोनों की जो मार्बल्स की संख्या थी उसको हमने पांच पांच से घटा दिया। अब जॉन को तो ज्यादा फर्क नहीं पड़ा, लेकिन जेवंती के जो थे वो 40 माइनस एक्स हो गए। अब ये जो नंबर ऑफ मार्बल्स उनके पास अब बचे हैं पांच पांच माइनस होने के बाद, उनका प्रोडक्ट आ रहा है 124, तो उनका प्रोडक्ट हमने यहाँ पे लिख दिया। अब गणित का ज्ञान क्या कहता है भैया, ब्रैकेट को ओपन करोगे तो अब हर एक वैल्यू को मल्टीप्लाई करोगे तो 40x माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ पे पांच चौक बीस यानी 200 plus five x equal to one twenty फोर, ऐसा कुछ मामला बन रहा है। अब इसमें आप क्या करोगे, थोड़ा सा आपको रीअरेंज करना पड़ेगा। तो आप बोलोगे minus of x square plus forty five x is equal to one twenty four plus two hundred, है ना। तो यहाँ पे आपने सॉल्व किया तो minus of x square plus forty five x is equal to three twenty four. अब अगर आप यहाँ पे माइनस साइन कॉमन लेना चाहें तो अंदर जाएगा x square minus forty five x. ये एक काम करो, पहले सबको एक जगह शिफ्ट कर लो, उसके बाद लेना माइनस साइन कॉमन। तो जब आप सबको साथ में लोगे तो minus of x square plus forty five x minus three twenty four equal to zero. Ease of solving के लिए हम अक्सर ए स्क्वायर को रखते हैं पॉजिटिव, तो यहाँ पे भी हम वही कोशिश करेंगे ए स्क्वायर को पॉजिटिव रखने की। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पे सर, उसके लिए हमें यहाँ पे करना पड़ेगा थोड़ा सा हार्डवर्क, that is यहाँ पे हम करेंगे कुछ छोटे मोटे निर्माण कार्य, जिसके बाद आसानी से हम आगे बढ़ जाएंगे, है ना। चलिए यहाँ पे हमने लाइंस खींच दी जितनी पॉसिबल थी हमारे लिए। चलो अब यहाँ पे देखो बात कैसी है, तो सर बात कुछ ऐसी है कि आप अगर माइनस साइन यहाँ कॉमन ले लेंगे तो आपके पास आ जाएगा यहाँ पे एक्स स्क्वायर, जो प्लस था वो माइनस बन जाएगा क्योंकि आपने माइनस साइन कॉमन लिया है, और ये माइनस का बन जाएगा प्लस, ठीक है। और ये जो हमारी इक्वेशन बनी है that is आपकी इक्वेशन क्या बनेगी, x square minus forty five x plus three twenty four is equal to zero. ये हमारा फाइनल आंसर होगा, ठीक है। We would like to find out how many marbles they had in to the start with. हमें आंसर नहीं बोला, हमें क्या बोला है, खाली आप रिप्रेजेंट कर दो तो आप खाली इक्वेशन बना के छोड़ दोगे, ठीक है। इसमें आपको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं, कुछ सॉल्व करने की जरूरत नहीं कि आंसर क्या आएगा फाइनली, क्योंकि आपको सिर्फ इक्वेशन बना के छोड़ने को कहा गया है। एक बार फिर से समझो, जॉन का था एक्स, तो जयवंती के बचे हुए हो गए फोर्टी फाइव माइनस एक, दोनों के पाँच पाँच से कम हो गए। फिर दोनों के जो संख्या बची जो ये आपके पास है उनका प्रोडक्ट आया एक सौ चौबीस, तो आपने ब्रैकेट को ओपन किया, सॉल्व करने की कोशिश की और आपके पास आंसर कितना आ रहा है मोटा माटी कि भैया x square minus forty five x plus three twenty four equal to zero. ये हमारी सिचुएशन को मैथमेटिकली रिप्रेजेंट कर रहा है, हमें सॉल्व नहीं करना है फिलहाल के लिए, ठीक है। बाद में जब आप आगे एक्सरसाइज करोगे सेकंड वाली तो वहां पे ऑटोमेटिकली आपको बोल देगा कि इन सवालों को सॉल्व करो, पर फिलहाल के लिए you can take a chill pill, आपको सिर्फ इक्वेशन बनानी है। अब देखो दूसरी कहानी क्या है, दूसरी कहानी है कॉटेज इंडस्ट्री की, जहां पे वो क्या बोल रहे हैं कि एक कॉटेज इंडस्ट्री में आप एक सर्टेन नंबर ऑफ टॉयज बनाते हैं एक दिन में। ऑब्वियसली बात है भाई, हर फैक्ट्री की अपनी कुछ लिमिट होती है प्रोडक्शन की, ठीक है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है आपकी वो आ रही है पचपन minus the number of toys produce in a day. तो नंबर ऑफ टॉयज को प्रोबेबली हम एक्स मान लेंगे और कॉस्ट जो है हमारी वो नंबर ऑफ टॉयज के हिसाब से दी है, तो वो आप निकालोगे भैया पचपन माइनस नंबर ऑफ टॉयज माने पचपन माइनस एक्स, ठीक है। ऑन अ पर्टिकुलर डे, एक दिन पर्टिकुलर डे में आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आया सात सौ पचास रुपए। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन क्या होता है सर? मान लो हमने दिन में अगर दस बनाए अपने टॉयज और उसमें से और हर एक की कॉस्ट पड़ी सेवेंटी फाइव रुपीज, तो मेरा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हो गया दस टॉयज की दस इंटू सेवेंटी फाइव यानी सेवन फिफ्टी। ठीक वैसा ही यहाँ पे, तो जब आप क्वांटिटी को आपकी कॉस्ट से एक की कॉस्ट से मल्टीप्लाई करते हैं तब आप कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकाल पाते हैं। आपको क्या बताना है यहाँ पे? आपको बताना है we would like to find out number of toys, कितने टॉयज बने थे जिसको हमने पहले ही एक्स नाम दे दिया। तो टॉयज को दे दिया एक्स, कॉस्ट एक की आ रही है पचपन माइनस एक्स। अगर आपको कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकालना है दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो आंसर आएगा सेवन फिफ्टी। फिर आप चीजों को सॉल्व करोगे तो आपको आपकी इक्वेशन मिल जाएगी, ठीक है। तो चलो यहाँ पे बनाओ इक्वेशन और फिर बताओ मुझे क्या आंसर आया आप। तो भैया जो अब तक अपन ने वार्तालाप किया था उसको अगर अपन मैथमेटिकली यहाँ पे लिखने की कोशिश करें तो आपने क्या कहा भैया? आपने कहा कि let the number of toys, क्या मैन्युफैक्चर्ड है, जो भी यहाँ प्रोड्यूस्ड, जो भी सवाल में लिखा हो वर्ड वही लिख देना, ज्यादा अपनी अंग्रेजी ना हो उसमें घुसाना। Produced in a day be X. तो therefore according to question cost of one toy, cost of कितनी, cost of one toy would be कितनी होगी भैया? देखो यहाँ पे साफ साफ लिखा है वुड बी कितनी सर, पचपन माइनस नंबर ऑफ टॉयज, ठीक है। तो वॉज फाउंड टू बी कितनी, वॉज फाउंड टू बी पचपन minus number of toys, number of toys को हमने कह दिया एक्स। अब यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे लिखा है भैया टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, तो यहाँ पे लिखा कि also total cost is equals to, total cost is equals to seven fifty. तो यहाँ पे आप क्या कहोगे, यहाँ पे कहोगे कि भैया वी नो दैट, यानी हमें पता है कि वी नो दैट नंबर यानी यूनिट्स या number of units multiplied by multiplied by cost per unit, cost of one toy multiplied by cost of one toy is equal to TC, है ना। कि भैया जितने आपने प्रोड्यूस किए और एक की कॉस्ट मल्टीप्लाई करोगे जब दोनों को तो आपको मिल जाएगी टोटल कॉस्ट। ये ठीक वैसे ही है कि मान लो अगर एक कुल्फी दस रुपए की है तो पांच कुल्फी कितने की होगी, पचास रुपए की, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ यूनिट्स लिखा आपने एक्स, हर एक की कॉस्ट है भैया पचपन माइनस एक्स, इनका होगा मल्टीप्लिकेशन तो आपको मिल जाएगा कितना, तो आपको मिल जाएगा सेवन फिफ्टी। इक्वेशन कैसे बनाओगे, तो, तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आप बोलोगे fifty five x minus x square should be equal to seven fifty, ठीक है। अगर अपन इसको थोड़ा रीअरेंज करेंगे तो आप बोलोगे minus of x square plus fifty five x minus seven fifty equal to zero.
अब गणित में हम अक्सर क्या करते हैं, एक्स स्क्वायर को नेगेटिव नहीं छोड़ते, तो आप माइनस ले लोगे सबसे कॉमन, तो आपके पास आ जाएगा x square minus fifty five x plus seven fifty, क्योंकि आपने माइनस कॉमन लिया है, इज इक्वल टू जीरो। अब ये माइनस साइन वहां जीरो के पास जाएगा तो खुद भी जीरो बन जाएगा, तो आपकी फाइनल इक्वेशन बनेगी x square minus fifty five x plus seven fifty should be equal to zero. Should be कितना? Should be equal to zero. ठीक है, फिर से इनको अभी अपन को सॉल्व नहीं करना है, हम जब अगले एक्सरसाइज करेंगे 4.2, वहां पे एक क्वेश्चन है जहां पे इन सबको हमें सॉल्व करना ही है, तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, अभी के लिए आप सिर्फ इक्वेशन बनाने पे ध्यान दें पूरा। ठीक है, चलिए गुड टू गो है जी, सिचुएशन आपकी पूरी यहाँ पे कवर हो गई, समझ में या समझ में भी आ गया आपको आसानी से, ये आपका क्वेश्चन बड़ी फटाफट हो गया, कुछ खास दिक्कत इसमें आई नहीं। अब देखो थर्ड क्वेश्चन क्या बोल रहा है एग्जाम्पल में, कि आपको चेक करना है कि ये quadratic equation है कि नहीं है, और चेक हम तब तक नहीं कर सकते जब तक हम पूरा सिंप्लीफाई ना कर दें इसको। सबसे पहले मैं यहाँ पे लग जाएगा भैया a माइनस बी का होल स्क्वायर, है ना, तो आप लिखोगे यहाँ पे using a minus b whole square is equals to a square minus two a b plus b square we get. चलिए भैया कितना मिलेगा आपको सर, जैसे आप ओपन करोगे तो हो जाएगा x square minus two two ज़ा फोर एक्स प्लस फोर, है ना, ए हो गया आपका x और b हो गया आपका टू, तो x square minus four x plus four plus one is equals to two x minus three, right. एक बार फिर से देख लो, आपको वैल्यू जो भी रखनी है वहाँ पे सही तरीके से रखी कि नहीं रखी, बिल्कुल सही रखी है सर। अब आप यहाँ पे थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करोगे तो एक्स स्क्वायर आ रहा है minus four x minus two x plus five हो जाएगा, यानी four plus one five plus three हो जाएगा, क्योंकि माइनस थ्री था, साइड चेंज करेगा तो प्लस थ्री, तो ये हो गया x square minus six x plus eight equal to zero. तो भैया क्योंकि यहाँ पे हाईएस्ट पावर है टू, तो आप बोलोगे कि बोलोगे कि yes it is a quadratic equation. अगर हाईएस्ट पावर टू नहीं होती हमारे पास, कुछ और होती, वन होती, थ्री होती, कोई भी होती टू के अलावा, तो हम बोलते कि भैया आप quadratic equation नहीं है। चलिए गुड टू गो है जी यहाँ पे। हाँ जी, अब देखो सेकंड क्वेश्चन क्या है इसका। सेकंड में कह रहा है भैया x x into x plus one plus eight, यहाँ पे x plus two and x minus two, तो ये तो सिंपल हो जाएगा, लेकिन उस तरफ जो है हमारे पास आइडेंटिटी का इस्तेमाल होगा, जो कि है a minus b into a plus b वाली या, या a plus b into a minus b वाली, which gives you a square minus b square.
ठीक है, तो ये हमारे इस तरफ वाले पार्ट के लिए, तो यहाँ पे तो सीधे मल्टीप्लाई हो जाएगा x square plus x plus eight, ये आपने ब्रैकेट को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया हर एक वैल्यू, ठीक है, इज इक्वल टू यहाँ पे आप a plus b a minus b करोगे तो a square minus b square यानी x square minus two square. अब यहाँ पे आप करोगे सबको एक तरफ ताकि चीज अगर कुछ कैंसिल आउट होनी हो तो ये एक्स स्क्वायर पहले से था वो वाला इधर हो जाएगा तो माइनस ऑफ एक्स स्क्वायर, यहाँ पे आ जाएगा आपका plus x plus eight and minus of two square था तो ये हो जाएगा plus of two square which is four. X square और माइनस एक्स स्क्वायर कैंसिल तो आपके पास आया zero plus x plus twelve equal to zero. तो जो आगे का जीरो है उसको मैं नहीं लिखूंगा क्योंकि जीरो प्लस समथिंग है तो उसका कुछ खास इंपॉर्टेंस बचता नहीं है। तो पिछले वाले में आपका जो एंड रिजल्ट आया था उसमें हाईएस्ट पावर टी थी टू, यहाँ पे हाईएस्ट पावर है वन, तो यहाँ पे हम कहेंगे कि no it is not a quadratic equation. पिछले वाले में आया था भैया हाईएस्ट पावर टू, तो आपने लिखा था भैया yes it is a quadratic equation. तो जैसी सिचुएशन वैसा आपका यहाँ पे आंसर। चलिए गुड टू गो है जी, है ना। इसका अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना तो एक बार देख लो। अब इसके बाद अगर मैं आगे बढ़ूं थर्ड पार्ट में क्या करना है मुझे, फिर से वही मल्टीप्लिकेशन, तो ये x से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो यहाँ हो जाएगा two x square plus three x is equal to x square plus one. अब आप करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा इधर उधर शफल, तो two x square minus x square plus three x plus one equal to zero, ठीक है ना। अब टू एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर गया तो आपके पास केवल एक्स स्क्वायर बचा plus three x plus one equal to zero. पिछले वाले सवाल में और इस सवाल में जो बेसिक डिफरेंस है वो सिर्फ इतना सा है कि यहाँ पे आप देखोगे तो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर पूरी तरीके से गायब नहीं होगा, यहाँ पे दो था, एक माइनस हुआ, एक बच गया, तो इसलिए यहाँ पे आप कहोगे कि yes it is a quadratic equation. इतना क्लियर हो गया। सिर्फ आपको बोला था quadratic equation बना के दिखाओ कि है या नहीं, आपसे उतना ही काम करेंगे, ज्यादा इसमें डिटेल में नहीं जाएंगे अपन, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे एग्जाम्पल टू में चौथा वाला क्या बोल रहा है, क्यूब है। तो बहुत बार क्या लोग क्या बोलेंगे, सर क्यूब है मतलब पक्का क्वाड्रेटिक नहीं होगी। फिर से बिना पूरी समस्या, बिना पूरा क्वेश्चन सॉल्व करे आपको एंड रिजल्ट नहीं देना है। प्रॉपर्टी कौन सी यूज करोगे पहले वो लिख लो। तो सर ए प्लस बी का होल क्यूब दिख रहा है मुझे यूज होता हुआ, चलिए एक्सप्लोर करते हैं what is a plus b whole cube. तो सर जितना हमने पढ़ा है a plus b whole cube would be a cube plus b cube plus three a b या three a square b plus three a b square. कुछ लोग ऐसे लिखते हैं, कुछ लिखते हैं three a b into a plus b, whichever way you find it comfortable, दोनों से ही आंसर सेम आता है, ठीक है। चलिए ए हो जाएगा एक्स, बी हो जाएगा यहाँ पे टू। तो आप जब एक्सपैंड करोगे प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके तो x cube plus two cube, ठीक है, plus three into x square into two, ठीक है, plus three into x into b square यानी टू स्क्वायर, राइट। और इधर हमारे पास क्या आया, इधर पे है x cube minus four, simple सा। चलिए अब ये जो हमने थोड़ा सा एक्सपैंडेड फॉर्म है इसको हम रखेंगे सिंपली, तो एक्स क्यूब हो जाएगा, ये स्क्वायर नहीं होगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो आपने लिखा एक्स क्यूब प्लस एट, ठीक है, यहाँ हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स स्क्वायर, यहाँ हो जाएगा two two square is four, four into three is twelve, तो plus twelve x minus of x cube, क्योंकि मैं लगे हाथ इन दोनों को भी इस तरफ लेके आ रहा हूं, plus x plus four, minus four था साइड चेंज करेगा तो प्लस फोर। जो पहला काम मैं यहाँ पे करूंगा वो ये कि एक्स क्यूब एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है तो उनको कैंसिल आउट कर दिया। अब मैंने पढ़ा है हमेशा कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना चाहिए, तो सबसे पहले आ जाएगा आपको, सॉरी डिक्रीजिंग ऑर्डर में सबसे पहले आ जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर, फिर आ जाएगा प्लस ट्वेल्व एक्स प्लस आठ चौक बारह, eight plus four is twelve equal to zero. आप चाहें तो सिक्स कॉमन लेके भेज सकते हैं, लेकिन आपको सिंप्लीफाई करने को नहीं बोला है। अगर आप उसको क्वाड्रेटिक के रूप में देख पा रहे हैं तो मतलब आपका आंसर सही है, तो जवाब आ जाएगा यस, ठीक है, गुड टू गो। हाँ जी सर, कोई खास दिक्कत जरा सी भी नहीं सर, चलिए बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे आपने क्या किया, अगर आप पहले ही देख लेते कि भैया एक्स क्यूब है और मना कर देते कि नहीं ये तो क्वाड्रेटिक नहीं है, तो आपकी वहां पे गलती हो सकती थी। इसलिए हमेशा प्रॉपर सॉल्व करके सिंप्लीफाई करके लास्ट स्टेप तक पहुंचने के बाद ही आप कुछ फाइनल कमेंट करें, ठीक है, उससे आपको काफी फायदा होगा, सॉल्यूशन आपका इजीली हो जाएगा। Be careful. In second equation above the given equation appears to be quadratic but it is not quadratic equation. जो हमने कहा कि सेकंड वाले में क्या हुआ था, पहले पहले दिख रही थी पर हमने जब सिंप्लीफाई किया तो वो क्वाड्रेटिक नहीं थी। फोर्थ वाले में क्या हुआ, आपको पहले पहले क्यूबिक नजर आ रही होगी, अपीयर्स टू बी मतलब दिख रही होगी क्यूबिक, लेकिन वो नहीं है, बल्कि वो अब एक quadratic equation है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपने जब सिंप्लीफाई किया तो चीजें कैंसिल होने के बाद ही आपको एंड रिजल्ट मिला। तो आपको कुल मिला के क्या करना है कि कोशिश करना है कि अपनी इक्वेशन को सिंप्लीफाई करो, उसके बाद ही कुछ डिसाइड करो। उसके पहले अगर आप डिसाइड कर लोगे तो बहुत बार जो दिखता है वो होता नहीं है और आपका आंसर गलत हो जाएगा। चलिए गुड टू गो, है ना। अब यहाँ पे हम एक्सरसाइज को शुरू कर रहे हैं, वही काम करना है जो हमने अभी थोड़ी देर पहले किया था। आपको चेक करना है कि वो quadratic equation है या फिर नहीं है। सॉल्व कैसे होगा भैया, शुरू कैसे होगा पूरा मामला? तो था शुरू ऐसे होगा, सबसे पहले आप यहाँ पे a प्लस बी का होल स्क्वायर यूज करोगे, तो using A plus B, हालांकि हो आप टेंथ क्लास के विद्यार्थी तो आपको ये याद होनी चाहिए अच्छे से, पर फिर भी लिख देते हैं भैया a square plus two a b plus b square we get. ये यूज होगी भैया एल एच एस के साइड है ना, क्योंकि वहीं पे दिख रहा है आपको स्क्वायर, तो उसके हिसाब से हो जाएगी x square plus two a b मतलब two into x into one, जिसको मैं टू एक्स लिख दूंगा, प्लस वन का स्क्वायर इज वन, और इधर हो जाएगा two x minus two three is six. अब आप यहाँ पे क्या करोगे, सबको एक तरफ ले आओगे तो x square plus two x plus one minus two x and plus six equal to zero. अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैथमेटिकली टू एक्स एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है, तो आपस में कैंसिल होना उनका बनता है। एंड रिजल्ट मिला आपके पास x square plus seven equal to zero. Now x square plus seven में भले ही एक्स नहीं है पर एक्स स्क्वायर तो है, तो अगर कोई मुझसे उसकी डिग्री पूछेगा तो हाईएस्ट जो पावर है वो आ रही है टू, विच मीन्स कि यहां पे आप उसको क्वाड्रेटिक कंसिडर कर सकते हैं, है कि नहीं। तो आप यहाँ पे जवाब में क्या लिखोगे, जवाब में आप लिखोगे भैया कि yes it is a quadratic equation. ठीक है, ये क्लियर हो गया। रीजन बीइंग कि भले ही आपके पास x का कोई x नहीं है एज अ वेरिएबल, पर लेकिन उससे फर्क नहीं पड़ता, हमें हाईएस्ट पावर से फर्क पड़ता है जो कि यहाँ पे टू आ रही है, तो ये क्वाड्रेटिक तो है। चलो गुड टू गो। इसका सेकंड पार्ट देखते हैं। अब यहाँ पे देखो, बिना देखे बिना सोचे निर्णय नहीं करना। X square minus two x, उधर पे माइनस टू अंदर मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा माइनस सिक्स, माइनस माइनस हो गया प्लस, और टू इंटू एक्स हो जाएगा टू एक्स। अब क्या करोगे, सबको एक तरफ ले आओ तो x square minus two x plus two x side change करेगा तो वो भी माइनस टू एक्स, और माइनस सिक्स साइड चेंज करेगा तो प्लस सिक्स। थोड़ा सा आपने एडिशन सब्ट्रैक्शन करके देखा, माइनस माइनस होता है प्लस, तो हो जाएगा ऐड, पर साइन आता है बड़ी वैल्यू का, तो माइनस माइनस प्लस, तो यहां पे आपने लिखा minus of four x plus six equal to zero. फिर से हाईएस्ट पावर है टू, तो हम इसको क्या कहेंगे, इसको हम क्वाड्रेटिक की कैटेगरी में रख देंगे कि हाँ भैया ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो आपका आंसर कितना आया, आंसर आया आपका यहाँ पे अगर येस या नो में बोले तो चेक करने पे yes it is a quadratic equation. चलिए थोड़ा और आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन को देखें। थर्ड क्वेश्चन में x plus minus two and x plus one. यहाँ पे भी बिना सोचे समझे डायरेक्टली कुछ नहीं करना, ब्रैकेट्स को ओपन करो, मल्टीप्लाई करो, तो रूल कहता है भैया हर एक वैल्यू मल्टीप्लाई होगी, तो x इंटू एक्स हो गया x square, x into one हो गया प्लस वन एक्स यानी केवल x, minus two into x हो गया minus two x, minus two into one हो गया माइनस टू, उस तरफ x इंटू एक्स हो जाएगा x square, minus one into x हो जाएगा माइनस एक्स, ठीक है, फिर यहाँ पे हो जाएगा x इंटू थ्री यानी प्लस थ्री एक्स, और लास्ट में minus one into three would be minus of three. चलिए सबको एक तरफ ले आओ, जो कैंसिल होगा उसे कैंसिल कर देंगे, तो x square plus x minus two x minus two या आप ऐसा भी कर सकते हैं कि x माइनस टू एक्स को आप क्या लिख दोगे, x माइनस टू एक्स को एक ही बार में यहाँ पे लिख दोगे माइनस ऑफ x, ठीक है, और ये माइनस टू इस तरफ का, ठीक है ना, minus two x plus x था तो हाँ कैंसिल होके माइनस ऑफ एक्स। यहाँ पे आप लाओगे minus of x square plus था, यहाँ हो गया माइनस, माइनस एक्स और प्लस थ्री एक्स में जब आप सॉल्व करोगे आपके पास प्लस टू एक्स बचेगा उस तरफ, राइट। उसको अगर इस तरफ लाओगे तो वो हो जाएगा minus of two x and then minus three का हो जाएगा plus three. So what we can observe is कुछ कैंसिल आउट होगा, बिल्कुल होगा सर, कौन होगा, एक्स स्क्वायर दोनों तरफ से कैंसिल, बाकी सब बच जाएगा तो minus two x minus x हो जाएगा minus of three x, minus two plus three हो जाएगा प्लस वन। तो यहाँ पे क्योंकि हाईएस्ट पावर क्या है, हाईएस्ट पावर है वन, तो यहाँ पे हमारा जवाब होना चाहिए कि भैया ये क्वाड्रेटिक नहीं है, तो आप लिखोगे no it is not a quadratic equation. Simple गणित कि भैया आपका जो हाईएस्ट पावर है वो टू नहीं आ रहा है, वो वन आ रहा है, तो हम कैसे बोल दें कि आप क्वाड्रेटिक हैं। चलिए फोर्थ वाला पार्ट देखते हैं, फिर से ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करोगे two x square into x. अब देखो बहुत लोग पता है पिछले वाले से सीख लेंगे, क्या बोलेंगे सर वहां भी जब हमने एक्स और एक्स को मल्टीप्लाई किया था तो वो क्वाड्रेटिक नहीं बची थी, तो यहां भी वही होगा। हर बार एक जैसी रणनीति के साथ आप आगे नहीं बढ़ते हैं, हर बार आपको क्वेश्चन को थोड़ा सा गहन चिंतन मनन सोच के उसके बाद ही आंसर देना है, ठीक है। तो टू एक्स इंटू एक्स हो गया two x square minus three two ज़ा सिक्स एक्स, फिर वन इंटू एक्स किया तो प्लस एक्स, फिर वन इंटू माइनस थ्री किया तो माइनस थ्री, इस तरफ एक्स इंटू एक्स किया तो x square and five into x किया तो फाइव एक्स, दोनों को इस तरफ लेके आ जाओ तो आपने लिखा two x square minus of x square minus six x minus five x, ठीक है, plus x minus three equal to zero, ठीक है। मैंने यहाँ पे सारे टर्म्स को इस तरफ ले लिया और थोड़ा सा रीअरेंज भी कर दिया। टू एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर गया, दो में से एक गया तो एक तो बचेगा ना, तो एक्स स्क्वायर बच गया, ठीक है। Minus six minus five would be minus eleven, minus eleven plus one would be minus ten x, है ना, minus three equal to zero. End result में आ गया एक्स स्क्वायर, मतलब ये हमारा एक quadratic equation है। तो फोर्थ वाले का आंसर आया यस। तो अब तक हमने चार में से देखा कि तीन में आपका जवाब आ रहा है कि यस वो क्वाड्रेटिक है, और एक चौथे वाले में, तीसरे वाले में हुआ कि भैया नहीं क्वाड्रेटिक नहीं है। चलिए आगे बढ़ें और क्वेश्चंस को देखें। थोड़ा क्विकली कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे इतना ज्यादा कुछ मेरे को लग नहीं रहा है कि आपको दिक्कत आनी चाहिए, सिर्फ क्योंकि ब्रैकेट्स को सॉल्व भी करना है जो आप बचपन से करते आए हो, काफी टाइम हो गया मतलब अपन को करते करते। टू एक्स इंटू एक्स किया तो two x square, minus one into x किया तो minus x, minus three into two किया तो minus six x, minus one into minus three किया तो प्लस थ्री। अगेन हर एक वैल्यू को मल्टीप्लाई करना होता है, यहाँ पे भी एक्स इंटू एक्स किया तो x square, five into x किया तो five x, minus one into x किया तो माइनस एक्स, है ना, और फाइव इंटू माइनस वन किया तो माइनस फाइव। फिर से पहले थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो, फिर अपन इधर उधर करेंगे। तो two x square minus seven x plus three इस तरफ आया, इधर आया x square plus four x minus five. Again इन सारी टर्म्स को अब यहां ले आओ तो two x square minus x square होगा, minus seven x minus eleven minus four x sorry, ठीक है, and then plus three and plus five हो जाएगा, क्योंकि माइनस फाइव था, साइड चेंज करेगा तो plus five equal to zero. अब यहाँ पे आप टू एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर माइनस करोगे, आपके पास एक्स स्क्वायर बचेगा, minus seven minus four would be minus eleven x, पाँच और तीन यहाँ पे जुड़ के हो जाएगा आठ। एंड रिजल्ट आया अब equation with highest power two, which means कि it is a quadratic equation, तो आपका आंसर आना चाहिए यस। क्लियर है ये? कोई दिक्कत जरा से भी नहीं सर, बड़ी आसानी से यहाँ पे हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखें यहाँ पे अगर, तो इसका सिक्स्थ पार्ट है। फिर से आपको डायरेक्टली दिख तो रहा है एक्स स्क्वायर पर बिना सोचे समझे निर्णय नहीं लेना है, ब्रैकेट को ओपन करके ही अपना एंड रिजल्ट डिसाइड करना है। सेकंड वाला जो ब्रैकेट है उसको मैं आइडेंटिटी से ओपन करूंगा, तो मैं कहूंगा using a minus b whole square is equal to a square minus two a b plus b square, ठीक है, एंड ऐसा करने पे we get, चलिए क्या मिलेगा आपको, तो सर इस तरफ तो x square plus three x plus one है, उधर ए माइनस बी के होल स्क्वायर से x square minus four x plus four हो जाएगा, है ना। सिंपल है ये तो, जी सर बचपन से करते हैं इतनी बार इसको यूज। अब आप फिर से सबको एक तरफ ले आओ तो x square minus x square हो जाएगा, प्लस थ्री एक्स है, फोर एक्स यहाँ आएगा तो वो भी हो जाएगा माइनस किस जगह पे प्लस, प्लस वन है तो वो ऐसा ही रहेगा, लेकिन प्लस फोर यहाँ आ जाएगा तो हो जाएगा माइनस फोर। चलिए एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल, जीरो हो गया, चार और तीन होता है seven x minus three equal to zero. क्योंकि इक्वेशन की हाईएस्ट पावर है वन, तो हमें यहाँ पे अत्यंत दुख के साथ क्या सूचित करना पड़ेगा कि जवाब होगा आपका यहाँ पे नो, कि it is not a quadratic polynomial. Easy, good to go. चलिए seventh one of the first question, जहां पे है x प्लस टू का whole cube is equal to two x into x square minus one. तो आप a माइनस बी का होल क्यूब यूज करोगे यहाँ पे, है ना, या a प्लस बी का, जो कि हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा ही था। तो फिर से एक बार लिख देते हैं भैया, a प्लस बी का whole cube is equal to a cube plus b cube माइनस नहीं, यहाँ पे हो जाएगा plus three a square b plus three a b square. We get, इसका इस्तेमाल करके हम यहाँ पे सॉल्यूशन करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास है x cube plus two cube plus three into x square into two, ठीक है, plus three into x into two square is equal to कितना सर, यहाँ पे two x into x square मतलब हो जाएगा टू एक्स क्यूब, ठीक है, और ये हो जाएगा माइनस ऑफ टू एक्स। चलिए अब आप यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो ये एक्स क्यूब प्लस एट, क्योंकि टू क्यूब इज एट, ये हो जाएगा प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर, यहाँ पे हो जाएगा four three plus twelve x is equal to, यहाँ पे आप देखोगे टू एक्स क्यूब, इसको भी इस तरफ ले आते हैं ना, एक काम करते हैं क्योंकि यहाँ पे और कुछ तो होना नहीं है, तो आपने लिखा है यहाँ पे minus two x cube plus two x, side change करेंगे, दोनों के साइन चेंज भी हो जाएंगे। चलिए माइनस टू एक्स क्यूब में से एक्स क्यूब माइनस होगा तो अब भी एक एक्स क्यूब बच जाएगा, है ना। सिक्स एक्स स्क्वायर पॉजिटिव है रहेगा, कुछ कैंसिल आउट नहीं हो रहा है। प्लस ट्वेल्व प्लस टू हो जाएगा प्लस फोर्टीन एक्स, कुछ नहीं हो रहा कैंसिल। एट यहाँ पे रहा हुआ है, बचा हुआ है, तो प्लस एट हो ही जाएगा इक्वल टू जीरो, क्योंकि इसकी हाईएस्ट पावर आ रही है थ्री। क्या मैं बोल सकता हूं ये quadratic equation है? नहीं सर, कैसे बोलोगे? हाईएस्ट पावर थ्री का मतलब साफ है कि ये क्यूबिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक तो नहीं है। तो हमारा जवाब क्या होना चाहिए? जवाब होना चाहिए यहाँ पे no. And the reason is कि existence of minus of x cube, ठीक है। इवन if वो प्लस ऑफ एक्स क्यूब होता पर लेकिन पावर थ्री है तो हम ज्यादा कुछ उसमें कर नहीं सकते आंसर में नो लिखने के अलावा, है ना। चलो moving up next is this eighth one which is saying that x cube minus four, इसको भी एक बार सॉल्व करने के लिए आइडेंटिटी का इस्तेमाल होगा, तो लिख लेते हैं भैया यूजिंग ए माइनस बी का होल क्यूब। अब बहुतों को ये याद नहीं होगा या याद भी होगा तो आधा गलत आधा सही याद होगा। चलो रिवाइज करो, what is a minus b whole cube? Sir a cube minus b cube minus three a square b plus three a b square. अब बहुत लोग ये लास्ट वाला प्लस गलत कर देंगे या फिर ये माइनस ऑफ बी क्यूब की जगह प्लस ऑफ बी क्यूब लिख देते, तो वो छोटी मोटी चीजें ध्यान रखना, उसमें अगर गड़बड़ हो जाएगी तो फिर पूरा आपका समस्या का समाधान बेस्ट। चलिए इसको यूज करके हमें मिलेगा यहाँ पे हमारा रिजल्ट। तो चलिए उस तक पहुंचने के लिए थोड़ी और मेहनत करते हैं। इधर पे तो देखो सिंपल है, x cube minus four x square minus x plus one is equal to, यहाँ पे अब ओपन अप होगा तो x cube minus two cube minus three into x square into two, है ना जी सर। फिर plus three into x into two square. Go step by step. Identity अगर आपको लग रहा है आप गड़बड़ कर सकते हो तो ऐसे एक्सपैंड करके लिखो, फिर अगले स्टेप में उसको सिंप्लीफाई करो, कोई दिक्कत नहीं है, बस गड़बड़ नहीं करनी है अपन कुल मिला के, है ना। तो x cube minus four x square minus x plus one is equal to x cube minus eight, क्योंकि टू का cube is eight, minus three two जा six x square plus two square is four, four three जा ट्वेल्व एक्स। अब सबको ले आओ एक तरफ, तो x cube minus four x square minus x plus one minus of x cube plus eight plus six x square minus twelve x equal to zero, क्योंकि सबका साइड चेंज हुआ है तो साइन भी चेंज होगा। अब सबसे पहले यहाँ पे एक्स क्यूब से एक्स क्यूब हो जाएगा माइनस, क्योंकि एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है। सिक्स एक्स स्क्वायर में से मैं फोर एक्स स्क्वायर को माइनस कर दूंगा, तो लिख लेता हूं भैया कहीं मुझसे गड़बड़ ना हो जाए, ठीक है। फिर सारे एक्स वाले टर्म्स को देखूं तो एक है माइनस एक्स, दूसरा है माइनस ट्वेल्व एक्स, और अगर मैं सारे नौ नंबर्स को देखूं तो एक है प्लस वन, दूसरा है plus eight equal to zero. अब यहाँ पे आप सॉल्व करोगे, छः में से चार गया दो x square minus thirteen x हो जाएगा और प्लस हो जाएगा यहाँ पे आठ और एक नौ, which would be equal to zero. इस इक्वेशन की हाईएस्ट पावर आ रही है टू, इसका मतलब साफ है कि यहाँ पे हमारा quadratic इक्वेशन बन रहा है। तो जवाब में हम क्या लिख देंगे, जवाब में हम लिख देंगे कि भैया yes it is a quadratic equation. आठ ये सवाल थे, आठ के आठ हमने यहाँ पे सॉल्व कर लिए, जिसमें से पांच में प्रोबेबली हमें मिली क्वाड्रेटिक, दो या तीन में नहीं मिली, पर कोई बात नहीं, जितना मिला उसमें हम खुश हैं, बढ़िया है। चलिए सेकेंड क्वेश्चन में अपन को करना क्या है, आपको सिचुएशंस को पढ़ना है, मतलब सवाल को या कंडीशन जो भी दी है उसको पढ़ना है, और उसके बाद सिर्फ इतना बना काम करना है कि quadratic इक्वेशन बनानी है। आपको सिर्फ रिप्रेजेंट करना है सिचुएशन को, उसको सॉल्व नहीं करना है, तो उसकी मेहनत आप ना करें यहाँ पे इस सिचुएशन में 4.1 में, क्योंकि आपको आगे जाके कहीं ना कहीं ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करने ही है। एक्सरसाइज जो आपकी अगली वाली बनी है वो कुछ इस पैटर्न में बनी है कि इन्हीं को यूज करके वो फिर आपको आंसर निकालने को बोलते हैं। तो इसीलिए अभी सिर्फ जितना बोला जाए उतना करो, ज़्यादा लोड लेने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा मेरा हमेशा सजेशन रहेगा। चलो क्या भैया बोल रहा है पहला क्वेश्चन आपको कि area of a rectangular plot is 528। तो अगर मैं हाईलाइट करूँ चीज़ें तो आपको एरिया दिया है 528 metre square. The length of the plot in metres is one more than one more than twice its breadth. तो मुझे लेंथ के बारे में सीधे जानकारी दी नहीं है, बल्कि बोला है कि लेंथ आपकी जो दी गई है वो इन रेफरेंस टू ब्रेथ दी गई है। तो जो भी लेंथ होगी वो रेफरेंस के, किसके रेफरेंस में दी गई है, ब्रेथ के। कि अगर आपसे पूछा भैया छोटा बच्चा है कि भैया आपके माता पिता का नाम क्या है, तो उसने कहा वो मेरा बड़ा भाई है, उससे जाके पूछ लो।
तो फिर आपको उसके पास जाना पड़ेगा, फिर वो बताएगा, तब जाके आप आइडेंटिफाई कर पाओगे। ठीक वैसे यहाँ पे लेंथ के बारे में कुछ नहीं दिया है, बस सिर्फ इतना बोल दिया कि लेंथ जो है वो ब्रेथ के हिसाब से इतनी है, तो आपको ब्रेथ के बारे में पहले सोचना पड़ेगा। We need to find the length and breadth of the plot. आपको लेंथ एंड ब्रेथ दोनों बतानी है। अब जब दोनों ही नहीं पता है तो दोनों को अज्यूम कर सकते हैं कि एक को एक्स बोल दिया, दूसरे को वाई बोल दिया। वो तब करते जब दोनों इंडिपेंडेंट होते, मतलब एक दूसरे से ऐसे रिलेटेड नहीं होते या ऐसे कोई रिलेशन नहीं दिया होता, ठीक है ना। तो क्योंकि हमें अगर रिलेशन दिया है दोनों के बीच में तो उनको यूज करना हमारा बनता है। तो सबसे पहले मैं क्या बोलूंगा भैया कि let the breadth of the plot, let the breadth of the plot, क्योंकि किसी एक को तो मानना ही पड़ेगा, प्लॉट बी एक्स, भी आपने लिख दिया यहां पे एक्स मीटर। अब सवाल के हिसाब से मैं लेंथ निकालने की कोशिश करूंगा, है ना। सवाल के हिसाब से भी क्या देखा कि ब्रेथ का ट्वाइस कर दो और मोर देन वन कर दो। तो अब ये दिमाग आपको लगाना है, ट्वाइस मतलब क्या होता है, दो से गुणा, वन मोर मतलब आप क्या कहते हो, प्लस वन। तो इसके हिसाब से बताओ आप मुझे इसकी लेंथ कितनी निकलेगी। चलो भैया, तो अपन ने ब्रेथ क्या बनाई, तो हमने कहा यहाँ लिखा भैया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, सवाल के हिसाब से length would be, length would be कितना। अब देखो हमें तो सवाल ने डायरेक्टली बताया नहीं लेंथ कितना होगा, बट हमें कुछ जानकारी दी थी जिसकी सहायता से हम निकाल सकते। तो उनके हिसाब से आपको ट्वाइस ऑफ ब्रेथ करना है, तो आपने ट्वाइस ऑफ ब्रेथ कर दिया टू एक्स और उसमें करना है वन मोर, तो यानी प्लस वन, तो ये हो जाएगी आपकी ब्रेथ और लेंथ दोनों की आपके पास वैल्यू, ठीक है। अब सवाल कह रहा है कि भैया area of rectangle plot is 528, तो आपने यहाँ पे लिखा कि भैया now area of plot, area of rectangular plot is equal to कितना, is equals to 528 metre square, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखोगे भैया लेंथ, यानी आपको लिखोगे यहाँ पे x two x plus one which is your length multiplied with x should be equal to 528। अब ये कहां से आया, तो इसका ब्रैकेट में रीजन लिख दो कि area is equals to, area is equals to L into B, यानी लेंथ इनटू ब्रेथ, ठीक है। इतना सही चल रहा है, यहां तक कोई दिक्कत जरा से भी नहीं सर, बड़े आराम से हो जाएगा ये तो। चलिए अब आप x से टू एक्स प्लस वन को पूरा मल्टीप्लाई कर देंगे और फिर आपको आपका आंसर मिल जाएगा। तो जब आप ये मल्टीप्लीकेशन करेंगे x इंटू टू एक्स हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, फिर x इंटू वन हो जाएगा प्लस x, माइनस कर दोगे आप 528 क्योंकि आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने की पूरी कोशिश करोगे। तो आपकी जो इक्वेशन बनेगी वो क्या बनेगी, वो बनेगी sir two x square plus x minus five twenty eight equal to zero, है ना। तो ये हमारी इक्वेशन हो जाएगी। तो ये quadratic equation बन गई, बस हमारा काम हो गया। चाहे तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं भैया which implies that two x square plus x minus five twenty eight equal to zero, जिसको सॉल्व करना हम नेक्स्ट एक्सरसाइज में कॉन्सेंट्रेट करेंगे। तो अभी उस पर चिंता मत करो, जब आप तक इक्वेशन बनाना नहीं सीखोगे सॉल्व करने में आप हमेशा थोड़े कच्चे रह जाओगे, ठीक है। चलो सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि the product of two consecutive, अब यहाँ पे एक तो हो गई बात प्रोडक्ट की, दूसरा बोल दिया भैया दो कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर्स हैं और ये हो गया तीन सौ छह। We need to find the integers. तो सबसे पहले आप क्या बोलोगे कि let the first integer be first positive integer, let the first positive integer be x, ठीक है। अब सवाल में क्या कहा भैया, according to questions the two numbers are the according to question the two numbers, या फिर द नहीं सिर्फ टू नंबर्स आएगा, two numbers are consecutive, two positive integers, integers are what, are consecutive. तो आप बोलोगे यहाँ पे कि therefore, therefore second number would be, second number would be x plus one. Consecutive मतलब जस्ट नेक्स्ट, है ना, तो वो क्या हो जाएगा, would be x plus one. तो यहाँ पे लिख दो would be x plus one. चलिए इतना क्लियर है, यहां तक कोई दिक्कत जरा सी भी नहीं सर। अब यहां पे आप कहोगे कि भैया now product of the two, product of the two is, product of the two is equal to कितना, product of two is three zero six. तो भैया प्रोडक्ट तो सिंपल है भैया, मैथमेटिकली क्या होता है, आप दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो x into x plus one should be equal to तीन सौ छः। अब आप मल्टीप्लाई करोगे x को x से तो हो जाएगा x square plus x is equal to three zero six. Solve करोगे तो आप बोलोगे which implies that x square plus x minus three zero six equal to zero. ये हमारी सिचुएशन को रिप्रेजेंट करने वाली इक्वेशन है। Is this clear? यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है, जरा से भी नहीं सर, ये तो आसानी से हो गया। चलिए आपने दोनों क्वेश्चंस में इक्वेशन बना दिया। अब आ जाओ थर्ड क्वेश्चन पे। Rohan's mother is 26 years older than him. क्या हमें रोहन की एज पता है? नहीं। क्या हमें उसकी मदर की एज पता है? नहीं। दोनों ही अननोन है लेकिन दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं। तो आप लिखोगे यहाँ पे कि let present age of Rohan, let present age of Rohan be x.
बी कितना, बी एक्स। अब सवाल के हिसाब से वो क्या होगा भैया, वो 26 इयर्स ओल्डर हैं, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे और आगे क्या लिखा है, तो यहाँ पे हमने कहा कि देयरफॉर, देयरफॉर या अकॉर्डिंग टू, या देयरफॉर लिख लो, therefore present age of mother, present age of Rohan's mother, of Rohan's mother would be कितना, वुड बी कितना, would be x plus twenty six. भाई 26 साल बड़े हैं तो ऐड कर दोगे आप सिंपल x प्लस ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। अब यहाँ पे आगे देख क्या लिखा है, the product of their ages in years obviously 3 years from now. तो अब यहाँ पे आपको अभी का प्रोडक्ट नहीं बोला है, 3 साल बाद का बोला है। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे आगे कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन 3 इयर्स फ्रॉम नाउ, ठीक है, रोहन्स एज वुड बी कितना, तो sir Rohan's age would be x plus three, है ना भाई, 3 साल बड़ा हो जाएगा क्योंकि 3 साल बाद की बात हो रही है। एंड उनकी मदर की एज क्या होगी, तो यहाँ पे आप लिखोगे Rohan's mother, Rohan's mother's age, age would be, पहले x प्लस ट्वेंटी सिक्स थी, अब उसमें भी 3 साल आप बढ़ा दोगे, वुड बी कितना, would be sir x plus twenty six plus three, यानी ये हो जाएगा x प्लस ट्वेंटी नाइन, ठीक है ना। अब आप क्या बोलोगे यहाँ पे कि सर इतना तो हो गया, अब हमें क्या करना चाहिए, हमें बोला कि उनका प्रोडक्ट दिया है आपको कितना, 360, तो एक शीट ऐड कर लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं कि प्रोडक्ट ऑफ देयर एजेस, तो यहाँ पे लिखा है भैया product of ages is equals to कितना, इज इक्वल्स टू 360। कौन सी एज, 3 साल बाद वाली, तो ये वाली मत लेना, पहले वाली, 3 साल बाद वाली आपको निकाली ही इसलिए कि कुछ अलग करवाना था, तो उसके हिसाब से आप बोलोगे यहाँ पे कि x plus three multiplied by x plus twenty nine is equal to three sixty. अब थोड़ी सी गणित हमें यहाँ करनी पड़ेगी, x इंटू एक्स हो जाएगा x square, three into x हो जाएगा three x, twenty nine into x हो जाएगा ट्वेंटी नाइन एक्स, और ट्वेंटी नाइन इंटू थ्री और हमें करना पड़ेगा, तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो सात यहाँ दो ऊपर, थ्री टू ज़ा six seven eight plus eighty seven minus three sixty should be equal to zero. एक बार दोबारा चेक करो, twenty nine to three would be eighty seven, correct है। चलिए अब आप सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा x square plus thirty two x ट्वेंटी नाइन और थ्री जोड़ के ये हो जाएगा माइनस ऑफ, अब दस में से सात गया तीन और थर्टी फाइव में से आठ गया, थर्टी फाइव में से आठ गया तो कितना बचेगा सर, बचेगा ट्वेंटी सेवन, टू सेवेंटी थ्री। एक बार चेक कर लो, क्या भैया अपनी गणित तो कमजोर है, तो एक बार आप भी चेक करो क्या यही आ रहा है आपका आंसर, सब कुछ माइनस माइनस करने पे। बिल्कुल सर यही आ रहा है माइनस टू सेवेंटी थ्री। तो ये हमारी फाइनल सिचुएशन का इक्वेशन होगा। अब जब इसको सॉल्व करोगे तो हमें x मिल जाएगा which is your Rohan's present age. बहुत लोग यहाँ पे गलती क्या करेंगे, प्रोडक्ट करते समय उसमें तीन साल ऐड करना भूल जाएंगे, एक्स प्लस ट्वेंटी नाइन नहीं लिखेंगे। वो तो बोलेंगे सर गैप तो छब्बीस साल ही है ना, बिल्कुल है, लेकिन जब आप तीन साल आगे बढ़ जाएंगे तब भी तो गैप मेंटेन होगा ना। तो जो प्लस थ्री आपने इसमें किया वो इसमें भी आपको करना ही पड़ेगा, जिससे आपकी इक्वेशन कुछ इस प्रकार बनेगी। अब आ जाता है हमारी एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, which is about the speed. चलिए, a train travels a distance of 480 kilometers at a uniform speed. If the speed had been 8 kilometer per hour less, ठीक है, then it would have taken 3 hours more to cover the same distance. We need to find the speed of the train. तो जो चीज पता नहीं है उसको let मान लो, तो let speed of the train, या यहां पे लिखो original speed of the train. Let, हमने क्या बोला भैया यहां पे कि let original speed, let original speed of train be x kilometre per hour, be x kilometre per hour, ठीक है। यहाँ पे आप सबसे पहले लिख लो कि भैया डिस्टेंस ट्रैवल कितना है, तो भैया डिस्टेंस है आपका फिक्स 480 किलोमीटर। चलिए अब अगर एक बात यहाँ पे टाइम देखिएगा, बात देखिएगा कि इन्होंने क्या बोला कि अगर स्पीड 8 किलोमीटर लेस होती, ठीक है, तो यहाँ पे आपकी न्यू स्पीड क्या हो जाएगी, आपकी न्यू स्पीड यहाँ पे हो जाएगी कितनी सर, न्यू स्पीड हो जाएगी x minus eight, therefore new speed would be कितना, x minus eight, क्योंकि आप ब्रैकेट में क्या बोल रहे हो भैया, 8 किलोमीटर पर आवर लेस है ये, और लेस का मतलब क्या होता है, आपको माइनस करना है, ठीक है। अब यहां पे आप कॉन्सेप्ट कौन सा यूज करोगे, तो देखो आगे क्या लिखा है कि भैया then it would have taken 3 hours more, तो एडिशनल टाइम टेकन कितना हो गया, एडिशनल टाइम टेकन, एडिशनल यहाँ पे हम लिख रहे हैं भैया एडिशनल, एडिशनल में कितने आते हैं भैया, इतना लिखा ही नहीं है, तो चलो एडिशनल time taken. अब ये तो आपको भी समझ में आता है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग है कि अगर किसी चीज की स्पीड कम हो जाएगी तो टाइम ज्यादा लगेगा। तो उन्होंने वही बोला कि अगर हमने 8 किलोमीटर पर आवर स्पीड कम कर दी तो हमें 3 घंटे ज्यादा लगे वही डिस्टेंस कवर करने में। ठीक है, कॉन्सेप्ट कौन सा यूज होगा भैया, आपने सीखा है स्पीड डिस्टेंस टाइम का कॉन्सेप्ट। अब क्योंकि दोनों का जो डिफरेंस है वो दिया है टाइम में, तो हम यहाँ पे टाइम का फॉर्मूला यूज करेंगे कि using time is equals to distance upon speed we get. ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास होगा टी वन, ठीक है, that is यहाँ पे आप लिख सकते हो इसको कि ये है ओरिजिनल टाइम, ओरिजिनल। ये एक काम करो, बहुत लोग इसको टी ओ भी लिख लेंगे ना, टी वन की जगह टी ओ, टी ओ यानी ओरिजिनल टाइम। तो टी ओ मतलब ओरिजिनल टाइम। कैसे निकालोगे भैया ओरिजिनल टाइम? तो सर वो निकलेगा, डिस्टेंस है आपका 480, स्पीड है आपका यहाँ पे टाइम, स्पीड है आपकी एक्स। ठीक है, देन दूसरा हम निकालेंगे टी एन यानी न्यू टाइम। न्यू टाइम क्या होगा आपका सर, जिसको आप यहाँ पे लिखोगे ब्रैकेट में पहले तो कि न्यू टाइम। अब न्यू टाइम क्या होगा, फॉर्मूला तो चेंज होगा नहीं, तो न्यू टाइम हो जाएगा आपका 480 अपॉन एक्स माइनस एट। ठीक है, इतना क्लियर है। अब यहां पे आप देखोगे सवाल में लिखा है भैया कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन नया टाइम ज्यादा होगा क्योंकि उसकी स्पीड कम है, ऑब्वियस सी बात है। उसमें से अगर मैं पुराना टाइम ओरिजिनल टाइम माइनस कर दूं तो 3 आना चाहिए। क्यों सर? क्योंकि भैया सवाल में साफ साफ लिखा है कि एडिशनल टाइम आपका लग रहा है 3 घंटे, तो नए टाइम में से पुराना टाइम, नए टाइम जो कि ज्यादा है उसमें से पुराना टाइम यदि मैं घटा दूंगा तो 3 आना चाहिए। कुछ लोग ऐसे लिख सकते हैं, कुछ लिखेंगे इसको सिमिलर को कि भैया जो आपका और नया टाइम ज्यादा है, है ना, तो पुराने टाइम में क्या हो जाएगा आपका, उससे 3 घंटे कम हो जाएगा, ऐसे भी लिख सकते हो। या कहीं कहीं आप पढ़ोगे तो आपको दिखेगा कि भैया जो नया टाइम है वो पुराने वाले से 3 घंटे ज्यादा है, एक्स्ट्रा ले रहा है। तो तीनों में से कोई भी इक्वेशन आप बनाओ, बात बराबर वही होगी, ठीक है, बात वही कैरी होगी। तो मैं पहली वाले को यहाँ पर रेफरेंस लेके लिख रहा हूं कि भैया 480 अपॉन कितना, x minus eight minus 480 upon x is equals to 3। ये तीनों सेम ही रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, बस खाली लिखने का तरीका आपका अलग हो सकता है, समझने का तरीका अलग हो सकता है, पर बात वही कैरी कर रहे हैं। ठीक है, 480 में दोनों में से कॉमन ले लूंगा ताकि इजीली सॉल्व कर पाऊं, तो ये हो जाएगा 1 upon x minus eight minus one upon x और ये ब्रैकेट क्लोज इक्वल टू 3। अब यहाँ पे आप लोगे एलसीएम, तो x minus x minus eight, right. बहुत लोग यहाँ ये ब्रैकेट नहीं लगाते और माइनस साइन को सीधे रख देते हैं, जिसमें गलती होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। नीचे हो जाएगा x minus eight in a bracket multiply by x equals to three upon four eighty.
चलिए सॉल्व करेंगे आप इसको, तो ऊपर देखिएगा x माइनस एक्स और ये माइनस एट से मल्टीप्लाई कर देगा plus eight whole divide by यहाँ पे हो जाएगा x square minus eight x is equal to three से कैंसिल होगा वन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री सिक्स ज़ा एटीन एंड यहाँ पे ज़ीरो। अब यहाँ पे जो कैंसिल आउट एक और चीज़ होगी वो होगी ये x और x, x माइनस एक्स, तो ऊपर आया केवल एट और यहाँ हमारे पास क्या बचा, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास यहाँ लिखने की जगह नहीं बची है तो हम एक वाइट स्क्रीन ले लेते हैं। तो हमारे पास आया था भैया eight into one sixty is equal to कितना सर, वो हो गया था x square minus eight x, minus है ना, हाँ एक बार चेक कर लो भैया, x square minus eight x into one होगा, यहाँ पे एट इंटू सिक्सटी हो जाएगा। मल्टीप्लाई करोगे तो ये एट वन ज़ा एट, सिक्स एट नहीं सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, आठ यहाँ चार ऊपर है ना, तो ये एट जीरो ज़ा जीरो, अरे भैया इरेजर हटो पेन आ जाओ, चलो बहुत बढ़िया, eight zero zero six eight forty eight, आठ यहाँ चार ऊपर, eight one nine ten eleven twelve, one two eight zero is equals to x square minus eight x. अब हमारा जो नियम है वो क्या कहता है कि एक तरफ जीरो होना चाहिए, तो zero equals to x square minus eight x minus one two eight zero. So therefore required equation क्या हो जाएगी भैया, रिक्वायर्ड इक्वेशन हो जाएगी आपकी x square minus eight x minus one two eight zero. देखो जीरो कैसा, चाहे उस तरफ लगाओ चाहे इस तरफ लगाओ, बात बराबर ही, इक्वेशन तो वही बन रही है, है ना। तो ये हमारी रिक्वायर्ड इक्वेशन होगी। आपको अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो एक बार पहले इस पूरे का ले लीजिए जहाँ पे हमने पूरी मेहनत करी है, इक्वेशन को समझा है, उसके बाद फिर आप एंड रिजल्ट देखिएगा, ठीक है। टेक स्मॉल स्मॉल स्टेप्स, हर एक चीज़ जो आपको सवाल में दिख रही है उसको जहां जहां आप नोट डाउन कर सकें उसको नोट डाउन कीजिए, ताकि आप अच्छे से पूरी जानकारी को यहाँ पे कन्वे कर पाएँ। चलिए ये वाला पार्ट अगर आपका हो गया हो तो मैं नेक्स्ट पार्ट पे स्क्रीनशॉट के लिए आपको बोल देता हूँ। डन, गुड टू गो। यहाँ पे होगा हमारा सेशन प्रोबेबली समाप्त, लेकिन सेशन एंड करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। तो भैया definitesuccess Pathshala जो कि आपका one of the most loved and trusted online platform है, वो ऐसा क्यों कहते हैं कि भैया लव्ड एंड ट्रस्टेड है? बिकॉज यहाँ के जो हमारे फीचर्स हैं अगर आप उन पे गौर फरमाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि क्यों यहाँ पे आपको टॉप क्वालिटी एजुकेशन मिलता है। Because we have online classes, यहाँ पे लाइव क्लासेस आपको मिल जाती हैं, डीपीपी शीट आपको मिल जाती हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए, और सिर्फ क्वेश्चन नहीं बल्कि सॉल्यूशन भी प्रोवाइड कराए जाते हैं, वो भी डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन, ताकि आपकी सारी मेहनत जो है वो एकदम सफल हो सके। देन आपको hand written notes and study material भी प्रोवाइड कराया जाता है, सो that आप ईजिली अपने गोल्स को अचीव कर पाएँ और अच्छे से अपने एग्जाम्स में बढ़िया सक्सेसफुल होकर अपने जीवन में आगे बढ़ें। हम हमेशा चाहते हैं कि आप हमसे रेगुलर टच में रहें, इसलिए हमारा टेलीग्राम चैनल है जिसको आप यहाँ पे लिंक में डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहेंगे कि कब कौन सा लेक्चर आ रहा है, कौन सा लाइव सेशन आ रहा है, कौन सी डीपीपी शीट है और कैसे उसको अप्रोच करना है, कैसे अपने एग्जाम्स में अच्छा परफॉर्म करना है। देन उसके अलावा हमारा phone number and WhatsApp contact number भी यहाँ पे दिया हुआ है, जिसके माध्यम से आप हमसे अपने डाउट्स पूछ सकते हैं या फिर अपने जो भी क्वेरीज हैं उनको रिजॉल्व कर सकते हैं। प्लीज़ सेशन को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना एंड चैनल को subscribe करना मत भूलना, क्योंकि ये तीन छोटे-छोटे आपके कॉन्ट्रीब्यूशंस हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देते हैं, हमारे विजन तक पहुंचने के लिए बहुत ज़्यादा हमें इंस्पायर करते हैं। अपना ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ाई करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली को सपोर्ट करें, माँ बाप की सेवा करें एंड येस, अपने तबीयत का बहुत अच्छे से ध्यान रखें। All the best for the exams, क्योंकि आजकल हर हफ्ते होते रहते हैं, तो एग्जाम देते रहो, पढ़ते रहो, लाइफ को एंजॉय करते रहो। Bye bye, see you soon, take care.